नमस्ते बच्चों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं धनपाल देथलिया और आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैजिक मैथ्स के इस छोटे सेशन में, जिसका नाम है four D series. Four D यानी कि daily dose by Dhanpal Dethliya, और एक ऐसी सीरीज है जिसमें एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का डोज डेली आपके लिए लेके आता हूं मैजिक मैथ्स यूट्यूब चैनल पर दोपहर के बारह बजे। तो हमेशा इसमें एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आता हूं जो कि एग्जाम्स में बार बार क्वेश्चन रिपीट होते हैं, इनके कॉन्सेप्ट के ऊपर क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, बार बार रोटेट होकर जो अलग अलग कॉन्सेप्ट है इनके, उनके ऊपर क्वेश्चन बनते हैं। जो आज मैं लेके आया हूं आपके लिए probability का क्वेश्चन लेके आया हूं। तो क्वेश्चन अपना स्टार्ट कर सेशन स्टार्ट करने से पहले अगर आपने सेशन को लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि एक ऐसा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लिए डेली लेके आता हूँ और एक डेली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिलता है तो आप एग्जाम में आपको बहुत हेल्प मिलती है और कहीं ना कहीं आपकी स्पीड भी बढ़ती है और एक्यूरेसी मेंटेन रहती है। तो जो आज का क्वेश्चन मैं लेके आया हूँ, आप कॉइन्स के कॉइन्स इससे लेके आया हूँ, कॉइन्स बेस पे, probability पे। तो ये जो कॉइन्स का आज आपने जो चैप्टर देख लिया, आज का सेशन आपने देख लिया है पांच मिनट का वीडियो, तो आपको कभी कॉइन्स वाले क्वेश्चन में कभी दिक्कत नहीं आएगी। इतना अच्छा कॉन्सेप्ट मैं बताने वाला हूँ, चाहे कौन कितने भी कॉइन्स उछालने की बात कर रहे हो, ठीक है। तो आइए हम सीखते हैं। देखो यहाँ पर क्या बोल रहा है कि when two coins are tossed simultaneously then find the probability of getting at least one head. ठीक है, कि जब दो सिक्के एक साथ उछाले जाते हैं तो कम से कम एक हेड आने की कितनी प्रायिकता है। यहाँ कम से कम की बात हो रही है, ठीक है, एटलीस्ट की बात हो रही है, मतलब कम से कम की बात हो रही है। तो सबसे पहले देखो आपके दिमाग में ये होना चाहिए कि जब भी कॉइन्स की बात करते हैं हम, तो कॉइन्स की अगर हम बात करते हैं कि अगर एक एक सिक्का उछाला गया तो एक सिक्का जब उछाला जाएगा तो वन कॉइन की अगर हम बात करें तो उसका जो टोटल जो बनेंगे वो क्या बनेंगे, उसके टोटल दो पहलू बनेंगे। एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, हेड और टेल। तो इसके कितने बनेंगे, सिर्फ हेड बनेगा और टेल बनेगा, ठीक है। तो इसकी कितनी प्रायिकता, टोटल प्रायिकता इसकी दो प्रायिकता होगी, ठीक है। अगर दो कॉइन्स उछाले गए, अगर दो कॉइन्स उछाले जाते हैं तो क्या बनेगा, एक में दो दो पहलू होते हैं तो दो में कितने पहलू होंगे, चार, यानी कि यहां पर क्या आ जाएगा, दो का स्क्वायर आएगा, ठीक है। सब में दो दो आएंगे क्योंकि एक कॉइन्स के दो पहलू होते हैं इसलिए हर जगह दो आएगा। लेकिन जितने कॉइन्स उछाले जाते हैं, जितने कॉइन्स बढ़ाते जाएंगे वो उसकी पावर होती जाएगी। तो यहाँ पर दो कॉइन्स जब उछाले जाते हैं तो क्या होता है कि दो की पावर दो आ जाते हैं, यानी कि टू का स्क्वायर हो जाता है। तो टोटल probability कितनी बनती है इसकी, इसकी चार बनती है। अब probability क्या क्या बनेगी, चार, या तो दोनों में हेड आएगा, ठीक है, या पहले वाले में हेड आएगा दूसरे वाले में टेल आएगा, या फिर दूसरे वाले में पहले वाले में टेल आएगा दूसरे वाले में हेड आएगा, ठीक है, और या फिर दोनों में टेल टेल आएगा, ठीक है। तो ये जो प्रायिकता बनेगी, ये प्रायिकता बनेगी किसकी, probability किसकी बनेगी, ये टू कॉइन्स की, ठीक है। और अगर हम थ्री कॉइन्स की बात करते हैं कि अगर हम बोलते हैं क्वेश्चन आता है कि तीन सिक्के उछाले गए, तो यहां पर क्या आएगा, क्योंकि एक सिक्के के दो पहलू तो दो तो आएगा ही आएगा, लेकिन यहाँ तीन सिक्के है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, तीन का तीन का पावर दो का पावर तीन आ जाएगा, यानी कि तीन का क्यूब आ जाएगा। तो यहाँ पर probability कितनी बन जाएगी, यहाँ पर आठ probability बन जाएगी, ठीक है। probability यानी कि पॉसिबिलिटी, ठीक है। तो कितनी प्रायिकता हो गई यहाँ पर, तो यहाँ पर अगर आप देखो तो कौन कौन सी बनेगी, या तो तीनों में हेड आएगा, ठीक है, या तो तीनों में हेड आएगा, या फिर दो में हेड आएगा और एक में टेल आएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक में हेड आएगा, फिर एक में टेल आएगा, फिर एक में हेड आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद या फिर क्या आएगा, या फिर टेल आएगा, या फिर और दो में हेड आ जाएगा, ठीक है। तो ये तो चार पॉसिबिलिटी हो गई। अब जो अगली चार पॉसिबिलिटी बनेगी ये इसका जस्ट उल्टा होता है। तो यहां पर आपको क्या करना है, सिर्फ एच की जगह पे टी करना है, टी की जगह पे एच करना है। तो ये देखो टी टी टी, ठीक है, टेल टेल टेल, उसके बाद टेल टेल और हेड, उसके बाद देखो टेल हेड और टेल, उसके बाद देखो हेड टेल टेल। तो ये जो आठ पॉसिबिलिटी बनी है, probability बनी है, ये क्या किससे बनती है, ये तीन जब तीन सिक्के उछाले जाते हैं जब होता है। मतलब यहां पर एक सिक्का उछाला गया तो दो प्रायिकता है, ठीक है, दो सिक्के उछाले गए तो चार प्रायिकता है, और तीन सिक्के उछाले गए तो उसकी आठ प्रायिकता है, ठीक है। ये इतना सा कॉन्सेप्ट है तो समझ जाओगे आप कोई, कोई भी क्वेश्चन इसका कर लोगे। अब देखो, अब यहां पर क्या बात हो रही है, यहां पर बोल रही है क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि when two coins are tossed, ठीक है, जब एक साथ दो सिक्के उछाले जाते हैं तो क्या बनता है कि पॉसिबिलिटी क्या बोल रही है वो कि एटलीस्ट वन हेड, कि कम से कम एक हेड आना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा कितने भी आ जाए लेकिन कम से कम एक हेड आने आना है। और यहाँ पर दो सिक्के की बात हो रही है, यानी कि हमारा क्वेश्चन इसके ऊपर बेस्ड है, ठीक है। तो हमारी टोटल प्रायिकता बनती है चार, तो नीचे तो हमारा चार आएगा ही आएगा आंसर, ठीक है, अपॉन में नीचे तो हमारा चार आएगा, और लेकिन ऊपर क्या आएगा, वो क्या बोल रहा है कि एटलीस्ट वन हेड, तो एक मतलब एक हेड आना ही आना है। तो एक हेड देखो यहाँ पर दो हेड है, ये भी अपना काम का है, इसमें एक हेड है, ये भी काम का है, और ये भी अपना काम का है। यानी कि हमारी जो पॉसिबिलिटी टोटल पॉसिबिलिटी है उसमें से तीन पॉसिबिलिटी हमारे फेवर में है। तो यहां पर देखो, और दूसरी बात, इसका जो आंसर आएगा, ऑप्शन जो दिया रहेगा वो ऑप्शन तीन प्रकार से दे सकता है, आपको देखना पड़ेगा वो किस हिसाब से है। लेकिन यहाँ पर यहाँ पर आपको फ्रैक्शन, परसेंटेज और रेशियो, इन तीनों की जानकारी होना बहुत जरूरी है। अगर ऑप्शन में ऐसे दिखा फ्रैक्शन में तो थ्री बाई फोर आएगा, अगर रेशियो में दिखा तो three by three ratio four ऐसे आएगा, ठीक है, ऐसे आएगा। और अगर परसेंटेज की बात करें तो ये सेवेंटी फाइव परसेंट आएगा, यानी कि चार में से तीन की बात कर रहे हैं तो परसेंटेज आएगा, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे, क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे हम फ्रैक्शन, ठीक है। तो ये फ्रैक्शन में आंसर हो गया आपका, ये आपका आंसर रेशियो में हो गया, और ये आपका परसेंटेज में हो गया, ठीक है। तो इस टाइप से आंसर ऑप्शन में आपको दिख सकता है तीन प्रकार से, तो आपको वो सेलेक्ट करना है, ठीक है। लेकिन जब कॉइन्स की पॉसिबिलिटी बनेगी तो यही बनेगी। अगर यहाँ पर चार सिक्के भी उछाले जाते हैं तो चार सिक्के के आपका टू की पावर फोर आ जाएगा, लेकिन एग्जाम में नहीं आएगा, तीन सिक्के से ज्यादा एग्जाम में नहीं आता है, इतने ही इतना ही एग्जाम में आएगा आपके लिए। तो आपको इतना याद होना चाहिए, ठीक है। तो अगर सेशन आपको अच्छा लगा तो सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, तब क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का नोटिफिकेशन आपको तभी मिलेगा। और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, तभी आपको नोटिफिकेशन, हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। बेल आइकन पे आपको जो है उस पर ऑल पे टिक करना है, ठीक है। Thank you.